हेलो स्टूडेंट, कैसे हैं आप सब? एक बार पुनः आप सभी का आपके अपने ही चैनल Shiv Coaching Classes पर स्वागत है। और आज बहुत बड़ा डाउट आपका क्लियर होने वाला है। रेगुलर लगातार आज से लगभग पांच दिन पहले से यही कमेंट आ रहा कि सर क्लियर बताइए कि एग्जाम का क्या हो रहा है। जब से सीबीएसई का फैसला आया था, सेंट्रल गवर्नमेंट द्वारा जब से फैसला दिया गया था, तब से mp board के सभी बच्चे परेशान थे कि एग्जाम कब होगा। और आपको पता होगा कि जो चार तारीख को जो समिति बैठी थी, बैठक हुआ था, उसमें बहुत सारे डिसीजन लिए गए हैं। उसके बारे में मैं संपूर्ण जानकारी दे रहा हूं, तो वीडियो को अंत तक देखते रहें और सभी को शेयर कर देना, अपने दोस्तों के साथ शेयर कर देना। देखिए, जब तक कोई न्यूज मुझे क्लियर मतलब नहीं हो सकता, मतलब हंड्रेड परसेंट श्योर नहीं हो जाता, तब तक मैं वीडियो बनाता ही नहीं हूं। और बहुत सारे बच्चे आज व्हाट्सएप में मेरे कमेंट किए कि सर आप ये बताइए कि ये सारे बहुत सारे चैनल वाले क्या एक बढ़िया बेहतरीन छोटा सा टॉपिक उठाते हैं, बोलते हैं लो पेपर होगा, झूठ को ही बोल देते हैं और बच्चों को डीमोटिवेट हो जाता है। तो मैं सभी ऐसे चैनल वालों भाइयों से मैं विनती करता हूं यार कि डीमोटिवेशन वीडियो मत बनाएं, क्योंकि बच्चों के मन में उदासी आ जाता है। समझ पा रहे हैं? जब हंड्रेड परसेंट श्योर हो जाए तभी वीडियो बनाएं। तो चलिए शुरू करते हैं। कुछ प्रमुख टॉपिक्स मैं लिख लिया हूं, क्योंकि इतने सारे चीजें मतलब आज जो नियम फैसला लिया गया है उसके बारे में। सबसे पहला तो प्यारे भाई एग्जाम कब होगा। पहला क्वेश्चन आपका एग्जाम कब होगा, तो एग्जाम है पहले भी बताया गया था आज से एक महीने पहले कि पंद्रह अप्रैल के बाद, और आज बता दिया गया है कि एग्जाम जो होगा वो लास्ट वीक में, मतलब अप्रैल के लास्ट वीक में हो ही जाएगा, अर्थात आप समझ लीजिए बीस के बाद, बीस के बाद एग्जाम स्टार्ट हो जाएंगे। हाँ, और मई के मतलब लगभग पंद्रह मई तक में समाप्त हो जाएगा, लगभग बात कर रहे हैं, क्योंकि यदि बीस से एग्जाम स्टार्ट होता है तो बीस से पच्चीस दिन होता है, तो यदि बीस से भी पच्चीस से भी एग्जाम होता है तो पंद्रह मई तक में समाप्त हो जाएगा। तो ये आप समझ लीजिए कि एग्जाम डन है, हंड्रेड परसेंट श्योर समझिए कि एग्जाम होगा और आपको एग्जाम की तैयारी करनी है। अब दूसरा चीज ये है कि कैसे होगा, ऑफलाइन या ऑनलाइन। तो अभी तक तो ऑफ ही लाइन होने की संभावना है, लेकिन इस बारे में भी चर्चाएं हुई है कि हो सकता है कि ऑनलाइन हो जाए, लेकिन ऐसा इंपॉसिबल है क्योंकि स्टूडेंट हर बंदा ऑनलाइन दे नहीं पाएगा। ऑल टाइप क्वेश्चन ऑब्जेक्टिव तो रहेंगे ही नहीं कि यार टिक मार्क आंसर रहेगा, ऑफ ही लाइन होगा, ये ज्यादा मैक्सिमम चांसेस है। बहुत ही कम शहरों में ऐसा हो सकता है जहां ऑनलाइन कंडक्ट कराया जा सके, जहां कंप्यूटर कोर्स अवेलेबल है, जहां कंप्यूटर कोर्स बच्चे कंप्यूटर करके रखें। अभी यहां तो शुद्ध मोबाइल चलाते बन नहीं रहा बच्चों से, जिनके पास मोबाइल नहीं है तो मोबाइल कैसे चला पाएंगे, जिनके पास कंप्यूटर नहीं तो कंप्यूटर कैसे चला पाएंगे, इसलिए इंपॉसिबल है। This is event of impossible, मतलब यह है आपका बिल्कुल, अ, असंभव है जो कि नहीं हो सकता। ठीक है, दूसरा चीज ये हो गया कि ऑनलाइन या ऑफलाइन के बारे में, तो ऑफलाइन होगा, ध्यान रखना, मैं तो कह रहा हूं कि ऑफलाइन होगा। अब देखिए तीसरा सबसे बड़ा यहां पर यह मुद्दा उठाया गया कि जैसे सप्लीमेंट्री होता है बच्चा, उसका दोबारा एग्जाम होता है, समझ रहे हैं, या कि मान लीजिए फेल हो गया तो दोबारा श्रेणी सुधार करना होता है। तो अब साल में दो बार सप्लीमेंट्री के जगह दो बार एग्जाम होगी। अब इसमें क्या क्या चीज है, जैसे आपने एक बार एग्जाम दिया, आप मान लो फॉर एग्जाम्पल पास है, आपके कितने परसेंटेज हैं? 45 परसेंट। आप चाहते हैं कि तीन महीने बाद पुनः जो एग्जाम होगा, जैसे जुलाई में पुनः कंडक्ट कराया जाएगा, है ना, मतलब जुलाई में पुनः दोबारा पेपर लिया जाएगा, तो आप चाहेंगे कि हमारा 45 परसेंट है तो हम एक बार पुनः एग्जाम दे करके हम पचपन या पैंसठ या सत्तर अस्सी जो भी बना सकते हैं, तो ये आपके पास एक सुनहरा अवसर रहेगा। आप चाहे सभी विषय में पास हो, आप दोबारा पेपर दे पाएंगे परीक्षा फॉर्म भर के, समझ पा रहे हैं ना। अब दूसरा चीज, जो फेल होगा तो जैसे तीन विषय में फेल है तो हम तो पूरे पेपर देंगे, ये श्रेणी सुधार है। अब जैसे कोई बच्चा सप्लीमेंट्री है, सप्लीमेंट्री मतलब दो विषय या एक विषय, तो आप चाहो तो दो विषय का मात्र दे दो और आप चाहो तो संपूर्ण विषय का दे दो, ये आपके ऊपर मर्जी है, है ना। तो यहां पे एक फायदा ये है कि जो बच्चा श्रेणी सुधार करता था, कम परसेंटेज आ जाते हैं, पास आउट हो गए तो दोबारा तो पेपर होता नहीं, सप्लीमेंट्री का होता था, है ना, या कि रुक जाना नहीं होता था। तो अब ऐसा नहीं होगा, आप सप्लीमेंट्री का एग्जाम नहीं देना होगा, सीधे डायरेक्ट दोबारा पेपर दे दिया जाएगा, समझ रहे हो। आप चाहे पूरे विषय के दे सकते हैं, आपके पर, कम परसेंटेज है तो परसेंटेज बनाने के लिए सभी विषय का दे सकते हैं। तो ये हो गया कुछ प्रमुख आज का निर्णय, ठीक है। और मार्कशीट में, हाँ एक और चीज कि मार्कशीट में आपका फेल नहीं लिखा रहेगा। जैसे आपने एक विषय में फेल हो गया है ना, दो विषय में फेल हो गया, तीन विषय में, चार पांच विषय में, और दोबारा एग्जाम कंडक्ट कराया जा रहा है, तो दोबारा एग्जाम जब होगा तो वो जो रिजल्ट आएगा उसमें फेल का ऑप्शन, यदि आप पास हैं तो फेल का ऑप्शन रहेगा ही नहीं रहेगा, समझ रहे हैं ना, बिल्कुल नहीं रहेगा कि आप फेल हैं एटी एटी, मतलब आप वहां पे सप्लीमेंट्री है, कोई भी निशान नहीं, शुद्ध मार्कशीट रहेगा, जिसमें आपको टेंशन नहीं रहेगी कि हम फेल थे कभी जिंदगी में, उस पर कोई मार्क या चिन्ह लगाए। तो ये कुछ प्रमुख फैसले थे, तो आप लोग खुश हो जाओ और बिल्कुल आप लोग तैयारी करो। ऐसे बच्चे बहुत सारे तो डीमोटिवेट भी होंगे, यार अब अब तो एग्जाम डेफिनेट हो रहा है, एग्जाम होना ही है, अब हम क्या करें। तो प्लीज यार हमारे चैनल में विभिन्न प्रकार की तैयारी कराई जाती है, चैनल को सब्सक्राइब कर लो और अच्छे से पढ़ाई करते रहो। जो भी मेरे पास डेफिनेट न्यूज आएगा मैं आपको देता रहूंगा। चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम।